हेलो दोस्तों, Tata Chemicals के बारे में बात करेंगे। quarter फोर के नतीजे आने वाले हैं। नतीजों से पहले क्या इंपॉर्टेंट नंबर्स देखने हैं, क्या बिजनेस है Tata Chemicals का, इन सब के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। share price आप देखेंगे तो जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, जस्ट नतीजों से पहले ही बना रहा हूँ, तो नाइन फिफ्टी एट रुपीज़ के पास share price ट्रेड कर रहा है और एक साल का आप रिटर्न देख सकते हैं, फिलहाल 25% का रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। 2022 की अगर आप बात करें तो पॉजिटिव में रिटर्न है, लगभग 5% share price ऊपर है। अब रिजल्ट्स आने वाले हैं, अब रिजल्ट्स के बाद किस हिसाब से Tata Chemicals का बिजनेस चलेगा उसके लिए जाना है क्या हो रहा है यहाँ पर। तो देखिए 29 अप्रैल को मीटिंग होने वाली है, रिजल्ट्स और dividend दोनों ही डिक्लेयर होने वाले हैं, तो हम इन सब के बारे में आपको हम बताने वाले हैं। अब Tata Chemicals की जब हम बात कर रहे हैं तो टाटा ग्रुप की एक और कंपनी है रैलिस एग्रोकेमिकल्स या एग्रो सेक्टर को अगर आप देखते हैं तो रैलिस करके भी एक नाम आता है। तो रैलिस में 50% का स्टेक है Tata Chemicals का। और आपने पिछले कुछ समय में Tata Chemicals को अगर सुना होगा तो इसीलिए सुना होगा क्योंकि लिथियम आयन जो सेल है उसकी डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रही है Tata Chemicals. अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता दूं, इन सब में से रेवेन्यू अभी, या मैं कहूँ रेवेन्यू या प्रॉफिट्स अभी कुछ भी नहीं आ रहा है Tata Chemicals का, क्योंकि खुद में लिथियम आयन टेक्नोलॉजी अभी भी बहुत ही नेसेंट स्टेज में है। तो यहाँ पर Tata Chemicals इंडिया में उन्होंने काम करना शुरू किया हुआ है। सिमिलरली जैसे मैं ग्रीन हाइड्रोजन के जो हमारे पुराने वीडियोस आपने दिए देखे होंगे, तो ग्रीन हाइड्रोजन नई टेक्नोलॉजी है, वहां पर कंपनियां काम कर रही है। तो similarly lithium lithium ion cell हमको पता है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में बहुत ही एग्रेसिवली वो आने वाले हैं, तो फिर वहां पर ऑलरेडी डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग काम कर रही है। फिर जो बड़े-बड़े जो संस्थान है, एकेडमिक्स एकेडमिक संस्थान है, रिसर्च है, तो उन लोगों के साथ उन्होंने टाई अप किया हुआ है Tata Chemicals ने। तो फ्यूचर में रिसाइकलिंग भी जब होगी लिथियम आयन की, तो उसके लिए भी Tata Chemicals काम कर रही है। तो ये पूरा जो सर्कल है वहाँ पर जो Tata Chemicals है उस हिसाब से जो बैटरीज जो है वहाँ पर काम करेगी, और जो लिथियम्स जो भी बाहर निकलेगा रिसाइकलिंग से तो उसको सिरामिक है, पेंट्स है, इन सब जगहों में यूज़ किया जा सकता है। लेकिन फिर से मैं दोहरा दूं, ये अभी बिजनेस नहीं ला रहा है, इसको फ्यूचर की तरफ देखा जा रहा है और फ्यूचर अभी कितना जाएगा वो हमको मॉनिटर करते रहना है। बट फिलहाल अभी कहाँ से बिजनेस हो रहा है, तो बेसिक केमिस्ट्री प्रोडक्ट्स हैं, जैसे सोडा ऐश है, सोडियम बाइकार्बोनेट है, सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडा कार्ब, उनको बहुत घरों में यूज़ किया जाता है, जो खाना बनाने में यूज़ किया जाता है। सोडा ऐश के यूजेज हैं, साबुन में है, डिटर्जेंट में है, यहाँ पर अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ में इनका यूज़ होता है सोडा ऐश का। फिर मैरीन केमिकल्स और सीमेंट का बिजनेस है तो गुजरात में उनका प्लांट है। फिर स्पेशलिटीज प्रोडक्ट्स हैं, प्रीबायोटिक्स और स्पेशलिटी सिलिका है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में इनका प्लांट है। फिर रालिस तो है ही, क्रॉप केयर पर उनका काम है, हर्बिसाइड्स फंजीसाइड्स तो महाराष्ट्र और गुजरात में उनका काम हुआ है। इसके अलावा बड़ा उनका अगर हम देखें इंस्टॉल्ड कैपेसिटी यूएस में भी है सोडा ऐश की, इसलिए आप देख सकते हैं सोडा ऐश बाइकार्बोनेट अभी बहुत ज़्यादा है यूके में, केनिया में सोडा ऐश। तो सोडा ऐश पर बहुत ज़्यादा अभी फोकस है, या मैं कहूँ अभी मैन्युफैक्चरिंग है। इसलिए अगर आप लिथियम आयन के साथ जोड़ रहे हैं तो इतना आप बिल्कुल समझ कर रखिए कि पूरी समझ लीजिए इतनी बड़ी पिक्चर है, उसमें बहुत छोटा पार्ट अभी लिथियम आयन है। अभी मेन जो पूरा जो चीज़ें हैं वो सोडा ऐश पर ही Tata Chemicals का बिजनेस आज डिपेंड करता है, और उनके इंडस्ट्रियल यूजेज अलग-अलग तरीके से है। जैसे मैंने साबुन बोला, डिटर्जेंट बोला, अलग-अलग इंडस्ट्रियल यूजेज इनके होते हैं। अब सोडा ऐश और बाइकार्बोनेट का वॉल्यूम हमको देखना है कैसा quarter फोर में आएगा। पिछले साल का अगर हम सिर्फ क्वार्टर थ्री का ही देखें तो यहाँ पर वॉल्यूम्स जो है वो बढ़े हुए हैं। रेवेन्यूज आप देख सकते हैं क्वार्टर थ्री जो थे 2020 और 2021 जो थे अक्टूबर से दिसंबर 2020 और 2021 तो 21% बढ़े हैं। एबिटा मार्जिन 16% बढ़ा है, प्रॉफिट मार्जिन 69% बढ़ा है, 340 करोड़ का प्रॉफिट्स हुआ है। सोडा ऐश की प्राइसिंग रिकवरी बहुत बड़ा की मॉनिटरेबल रहने वाला है। ग्रॉस डेट जो है 6,937 करोड़ है। बहुत सारा इंटरनेशनल डेट भी है, तो ये डेट किस हिसाब से कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है ये एकदम मॉनिटरेबल रहने वाला है। ये सब बहुत सारे नंबर्स हैं, इंपॉर्टेंट नंबर्स आपको मैं बता दूं। स्टैंड अलोन नहीं, मैं आपको कंसोलिडेटेड ही बता देता हूं। तो कंसोलिडेटेड में अगर आप देखेंगे यहाँ पर रेवेन्यूज क्वार्टर थ्री अक्टूबर से दिसंबर 2020 2606 करोड़ के रेवेन्यू थे, जो बढ़कर 3142 करोड़ के रेवेन्यू हो गए। तो ये इंपॉर्टेंट है। मार्जिन्स बढ़ रहे हैं, 17% के अभी मार्जिन्स हैं, एबिटा मार्जिन्स अगर आप देखेंगे, और प्रॉफिट मार्जिन आप देखेंगे 11% के हैं। मतलब टोटल प्रॉफिट जैसे क्वार्टर थ्री में 340 करोड़ के आसपास था, वैसे ही क्वार्टर थ्री में अक्टूबर से दिसंबर 200 करोड़ का था, तो 200 करोड़ से 340 करोड़। तो अभी क्वार्टर फोर में कैसा प्रॉफिट है ये देखने का रहेगा। उसके अलावा जो मार्जिन्स हमने देखा, मार्जिन 17% अभी दिखा रहा है, एबिटा मार्जिन्स वो कैसा बढ़ रहा है, कम हो रहा है, तो ये सब चीज़ें देखने की रहेगी Tata Chemicals में। दूसरी चीज़ें हैं कौन सा सेगमेंट से बिजनेस आ रहा है, तो बेसिक केमिस्ट्री प्रोडक्ट से ही मैक्सिमम बिजनेस आ रहा है और स्पेशलिटी प्रोडक्ट से थोड़ा सा कम। तो केमिस्ट्री अगर आप स्टॉक ढूंढ रहे हैं तो कहीं ना कहीं Tata Chemicals आ रहा है। अगर आप लिथियम आयन देख रहे हैं तो लिथियम आयन एक बहुत ही छोटी अभी चीज़ है जिस पर अभी भी रिसर्च हो रहा है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें। और ये तभी हम जान पाते हैं जब हम डेटा को एनालिसिस करते हैं, बिजनेस को समझते हैं, और आपके चैनल early financial AZadi में हम वही चीज़ बताते हैं, क्योंकि बातचीत होती है तो लिथियम आयन की जब भी बात होती है तो कोई भी कह देता है कि टाटा केमिकल को ले लो, लेकिन अभी बहुत ही छोटा पार्ट है। मैक्सिमम बिजनेस आ रहा है बेसिक केमिस्ट्री प्रोडक्ट से 2500 करोड़ के आसपास का, और वहाँ से ही रेवेन्यूज आ रहे हैं और 345 करोड़ के, जो भी उनके प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो उस हिसाब से आ रहे हैं, और टोटल प्रॉफिट 312 करोड़ का अभी देखने को मिल रहा है। तो इन सब नंबर्स को अभी हम देखते हैं, अब रिजल्ट्स आएंगे, हमको और ज़्यादा पता चलेगा इसके बारे में, अलग-अलग डेटा आते रहेंगे लिथियम आयन बैटरीज पर, वो भी हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। बट फिलहाल फोकस रहेगा सोडा ऐश का कैसा बिजनेस चल रहा है, बाइकार्बोनेट का कैसा बिजनेस चल रहा है, जरूर उसके ऊपर ध्यान रखिएगा। धन्यवाद आपके समय के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और लाइक करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। धन्यवाद, thank you very much दोस्तों।